हेलो वेलकम नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल only success में। और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले current affairs की, जो कि एक नवंबर से लेकर सात नवंबर तक है, पूरे हफ्ते का current affairs. और जो भी साथी आज पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मैं बता दूं कि जो हम लोग अगस्त तक पीछे एक एक हफ्ते करके पूरा अगस्त तक कवर करेंगे और जो आगे का चलेगा वो भी पैरेलली चलता रहेगा। जैसे कि कल बाईस दिसंबर तक का वीडियो अपडेट कर दिया गया है। और दूसरा ये है कि इनका जो सोर्स है वो जितने भी हफ्ते भर में डिफरेंट मैगजीन्स, न्यूज़पेपर्स या जो पीआईबी रहता है इंटरनेट से, वो सारा इनका सोर्स है। जितना भी रिलेवेंट current affairs इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए वो सब कुछ इसमें कवर किया गया है और आपको इसके अलावा भटकने की ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद में जो क्वेश्चन से जितना भी इंपॉर्टेंट हो सकता है एक्सप्लेनेशन में भी कवर कर दिया गया है। बहुत लंबा चौड़ा बनाने की कोशिश नहीं की गई है, लेकिन इंपॉर्टेंट कुछ भी छोड़ा नहीं गया है। तो जो भी साथी अगर ऑलरेडी मेंबर हैं इस ग्रुप के तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर किया करिए, और जो लोग पहली बार देख रहे हैं उसको सब्सक्राइब कर लें चैनल को, जिससे कि मुझे लगेगा आप लोग भी इंटरेस्ट ले रहे हैं। मैं अगर बनाने में मेहनत कर रहा हूं तो आप लोग उसको पढ़ने में और यूज़ कर रहे हैं तो मेरे लिए एक मोटिवेशन रहेगा। और आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए आपके लिए कितना यूज़फुल साबित हो रहा है, जिससे कि और भी चीज़ें ऐड की जा सकें इसमें। और एक चीज़ और है, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया, चाहे तो उससे जुड़ जाएं, क्योंकि इससे संबंधित जितना भी पीडीएफ होगा सब फ्री ऑफ कॉस्ट है, वहाँ पे शेयर हो जाएगा। तो वहाँ से आप लोग पीडीएफ से भी पढ़ सकते हैं, अगर वीडियो से पढ़ना चाहें तो वीडियो से ही पढ़ लें। और ये पंद्रह से सोलह मिनट का वीडियो रहता है, एक महीने में चार वीडियो में आप डेढ़ घंटे एक घंटे में पूरे महीने भर current affairs आपका कवर हो जाएगा। तो इसको बस हफ्ते हफ्ते आप कवर करते चलेंगे तो सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी आपकी। अब शुरू कर लेते हैं पहले से। प्रतिवर्ष केरल स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को आधुनिक केरल को बनाया गया। प्रतिवर्ष केरल राज्य मतलब मनाया जाता है प्रतिवर्ष। केरल राज्य को गॉड्स ऑन कंट्री भी कहा जाता है। बीसीसीआई ने न्यूजीलैंड के खिलाफ होने वाली टी ट्वेंटी श्रृंखला के लिए किसको भारत की कप्तानी सौंपी है? हार्दिक पांड्या को। किस देश ने फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप पर जीत हासिल की? स्पेन ने। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ द्वारा जारी की ग्लोबल टीबी रिपोर्ट सबसे और के अनुसार भारत में 2021 में कुल कितने टीबी के मामले नोटिफाई किए गए हैं? तो यहाँ पर दो तीन चीज़ें हैं, मतलब डब्ल्यू एच ओ जारी करता है टीबी रिपोर्ट, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसको इस हिसाब से भी आप सुनिए और पढ़िए कि क्वेश्चन में भी आपको कई चीज़ें मिल जाएंगी, एक्सप्लेनेशन में तो मिलेंगी ही मिलेंगी। इसके हिसाब से जो डाटा जारी किया है इक्कीस दशमलव चार लाख, जो वर्ष बीस की तुलना में अठारह प्रतिशत अधिक है।
कौन सी कंपनी हाल ही में मेटावर्स पर अर्निंग कॉल पोस्ट करने वाली पहली भारतीय कंपनी बनी? रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। मेटावर्स आपको पता ही होगा, आजकल बड़ा नया कॉन्सेप्ट चल रहा है, तो इससे संबंधित जानकारी जो भी है इंपॉर्टेंट ही है, इसको आपको किसी भी एग्जाम में मिल सकता है। किस देश ने हाल ही में समलैंगिक जोड़ों के लिए एक साझेदारी प्रमाण पत्र योजना शुरू की है? जापान ने। ये अभी तक का पहला देश है जिसने ये प्रमाण पत्र जारी किया है। किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है? गुजरात में। रूस ने यूक्रेन के साथ किस निर्यात के समझौते को निलंबित कर दिया? अनाज निर्यात को। यानी कि जो रूस और यूक्रेन की जो युद्ध चल रहा है उसमें जो एक समझौता हुआ था आपस में कि अनाज का आयात या निर्यात से संबंधित था, और इसमें थोड़ा सा मैंने इसमें कवर भी कर दिया है ऐसे डिस्क्रिप्शन जिससे आपको याद करने में आसानी हो। अनाज निर्यात करने वाले जहाज़ों को सुरक्षित मार्ग देने वाले समझौते को हाल ही में निलंबित कर दिया है, परंतु इसे समाप्त नहीं किया गया है। यानी कि जो जहाज़ थे जो अनाज लेके जाते थे, तो एक हर देश में कुछ ना कुछ एक ट्रीटी होती है कि खाद्यान्न पदार्थ को लेके या किसी भी चीज़ को लेके वो समझौते पर निर्भर करता है। तो ऐसे ही अनाज निर्यात के लिए भी एक समझौता था दोनों देशों के बीच में, जो रूस ने अभी इसको समाप्त नहीं किया है लेकिन निलंबित कर दिया है कि इस जो अनाज से संबंधित जो भी जहाज़ लेने जाने वाले थे उनको लेके अब सुरक्षित मार्ग हम नहीं देंगे या देंगे, ये अब समझौता नहीं रहा, अभी फ़िलहाल इसको मान्य नहीं है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जल संरक्षण के 1 नवंबर से 5 दिन तक किस किस वीक का उद्घाटन किया? इंडिया वाटर वीक का उद्घाटन किया है द्रौपदी मुर्मू ने। किस राज्य के समुद्री मत्स्य विभाग ने हाल ही में मत्स्य खेत पर 7 माह तक प्रतिबंध लगाया? उड़ीसा राज्य ने। आ, मतलब इसमें मत्स्य मतलब कि जो फिशरी होती है उस पर प्रतिबंध लगा दिया है। किस राज्य ने? उड़ीसा ने। क्यों लगाया है इसका कारण जान लीजिए, इसमें 2-3 फैक्ट हैं, साथ साथ वो भी देख लीजिए। उड़ीसा राज्य के समुद्री मत्स्य विभाग ने हाल ही में गहिरमाथा समुद्री अभ्यारण्य में 7 माह तक मछली पकड़ने पर प्रतिबंध लगा दिया है, जिससे लुप्त प्राय ओलिव रिडले समुद्री कछुए को अंडे देने के लिए अन्य वार्षिक प्रवास को सुरक्षित प्रदान की जाएगी। तो इसमें 2-3 चीज़ें हैं। एक तो गहिरमाथा समुद्री अभ्यारण्य कहाँ है? यह है उड़ीसा में। दूसरा, क्यों प्रतिबंध लगा, ये ओलिव रिडले ये कहाँ पे होता क्या है कि ये लोग समुद्र किनारे आते हैं, ये कछुए हैं और ये यहाँ पे अंडे देते हैं। इनका एक समय होता है, अंडे देने के बाद में ये लोग चले जाते हैं। फिर इसमें अब होता क्या है कि जो लोग मछली पकड़ने जाते हैं वो इनके अंडे नष्ट हो जाते हैं या किसी भी कारण से वो अंडे देने नहीं आ पाते हैं, जिनके कारण ये ओलिव रिडले की संख्या है वो धीरे-धीरे ख़त्म हो रही है। इसीलिए उड़ीसा, उड़ीसा सरकार ने एक आ, मतलब आ, नियम के तहत कि ये इन ओलिव रिडले जितने भी कछुए हैं यहाँ पे आके अंडे दे सकें और सुरक्षा इनको देने के लिए या सुरक्षित रखने के लिए यहाँ पे जो मत्स्य पालन है उसको उस अभ्यारण्य में फ़िलहाल के लिए प्रतिबंध कर दिया है सात माह के लिए। ये जो सात माह का समय है, ये इनके अंडे देने का समय है ओलिव रिडले कछुओं का। तो दो तीन फैक्ट हैं, ये सारे इंपॉर्टेंट हैं। दो नवंबर को किस धर्म के लोग आत्माओं का दिवस ऑल सोल्स डे के रूप में मनाते हैं? ईसाई धर्म के लोग मनाते हैं इसको। अगला प्रश्न है, देश में देश के स्टील मैन के नाम से किस मशहूर व्यक्ति का पचासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? जमशेद जे ईरानी का। ये स्टील मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी मशहूर हैं। 1968 में Jamshed J Irani Tata iron and steel company, अब टाटा स्टील जिसको बोलते हैं, में जुड़ने के लिए भारत देश आए थे। उन्होंने टाटा समूह की कई कंपनियों के निदेशक के रूप में भी काम किया है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस bank के पूर्व एमडी आदित्य पुरी को कार्लाइल ग्रुप में एशिया बिजनेस के लिए सीनियर एडवाइजर नियुक्त किया गया है? एचडीएफसी bank ने। अगला प्रश्न, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोविड 19 के बीच पटाखों की बिक्री पर रोक लगा दी? राजस्थान सरकार ने। चूंकि ये नवंबर का है तो उस समय वो दीपावली वाला मौका था, तो इसलिए ये current affairs वहाँ के लिए इंपॉर्टेंट है, पर अब आगे एग्जाम्स के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जिसको आप स्किप कर सकते हैं पर्टिकुलरली इस क्वेश्चन को। भारतीय railway ने हाल ही में किस पहल की शुरुआत की है? मेरी सहेली पहल की भारतीय railway ने शुरुआत की है। इसमें क्या है, आरपीएफ ने ट्रेन यात्रा के दौरान महिला यात्रियों की सुरक्षा के लिए शुरू की गई है। पहली बात ये मेरी सहेली जो योजना है, तो इसमें कैसे क्या इंपॉर्टेंट है, किस मेरी सहेली किसकी योजना है? इंडियन railway की है। किस लिए है? महिलाओं, महिला यात्रियों की सुरक्षा के लिए इसको शुरू किया गया है। अगला प्रश्न देख लें, हाल ही में निवासी और प्रवासी भारतीय वैज्ञानिकों या शिक्षाविदों के लिए कौन सा अनूठा शिखर सम्मेलन हाल ही में आयोजित किया गया? वैभव शिखर सम्मेलन ये हाल ही में आयोजित किया गया है। अगला प्रश्न, इनमें से किसने हाल ही में जम्मू में मानसर झील विकास योजना का उद्घाटन किया? डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। भारत की महिला पहलवान रितु फोगाट ने सिंगापुर में लगातार कौन सी बार मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स चैंपियनशिप का खिताब जीता? तीसरी बार किसने जीता है? रितु फोगाट ने। आपने दंगल वाली जो देखी है ना फोगाट गर्ल्स, तो उन्हीं की बहनें हैं ये। बबीता और गीता की सबसे जो छोटी बहन है उसका नाम रितु फोगाट है, उसने ये तीसरी बार चैंपियनशिप जीती है। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने सैनिक स्कूलों में ओबीसी को कितने प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है? 27% आरक्षण देने की घोषणा की है। 15% सीटें अनुसूचित जाति के लिए हैं आरक्षित, जबकि 7.5% जो सीटें हैं वो अनुसूचित जनजाति के लिए हैं। और इसमें ओबीसी के लिए कितनी हो गई हैं? 27%।
भारत ने गिलगित बाल्टिस्तान को प्रांतीय दर्जा देने के किस देश के फैसले को खारिज कर दिया? तो ये तो पाकिस्तान का ही है, अगर आप लोग गेस भी कर लेंगे तो गिलगित बाल्टिस्तान इतना न्यूज़ में रहता है तो ये पाकिस्तान का ही हिस्सा है। तो भारत ने इसको खारिज कर दिया उसके इस वो फैसले को। दिवंगत अभिनेता पुनीत कुमार, पुनीत राजकुमार को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? पुनीत राजकुमार पहली बात तो ये कर्नाटक से थे और इनको कर्नाटक रत्न ही दिया गया है। मरणोपरांत कर्नाटक का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कर्नाटक रत्न प्रदान किया गया है। ये साउथ के हीरो हैं और कन्नड़ फिल्मों में इन्होंने बहुत सारी फिल्में भी बनाई हैं। हाल ही में किस देश ने अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया? उत्तर कोरिया ने। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने ईटानगर के होलोंगी में स्थित ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या रख दिया है? डोनी पोलो हवाई अड्डा, ईटानगर। अब इसमें दोनों ही चीज़ें देख लीजिए कि इसके पहले नाम क्या था, ग्रीनफील्ड था, बाद में इसका डोनी पोलो हवाई अड्डा रख दिया गया है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय बेड़ा समीक्षा आईएफआर में भाग लेने के लिए भारतीय नौसेना किस देश में पहुंची? जापान में। भारतीय नौसेना के जहाज शिवालिक और कर्माटा अंतर्राष्ट्रीय बेड़ा समीक्षा में भाग लेने जापान पहुंचे। Geneva press club de la nuclearisation de la Asia का परमाणुकरण है, इसका नाम है de la nuclearisation de l'Asie नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है। इसके लेखक कौन है? रेने नाबा। इसका पुस्तक का नाम क्या है, पहली बात यह देख ले, de la nuclearisation de la Asie, Asia का परमाणुकरण। इसका जो नाम है ये दूसरी भाषा का लग रहा है मुझे तो, एशिया का परमाणुकरण इसका शायद इसका मतलब है। इसके लेखक हैं रेने नाबा। किस राज्य में मुख्यमंत्री द्वारा नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम शुरू किया गया? मेघालय राज्य के द्वारा। हाल ही में नीति आयोग देश में 75 सफल महिला उद्यमियों की किस बुक के चौथे संस्करण का लोकार्पण किया? तो इसमें दो चीज़ इंपॉर्टेंट हैं कि सफल महिला उद्यमियों के लिए किसने लोकार्पण किया है, नीति आयोग ने, और इसमें innovation for you coffee table book, innovation for you, इस किताब का नाम है इनोवेशन फॉर यू। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान के किस धाम को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया है? मानगढ़ धाम को। मोदी ने राजस्थान के मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया है।
अगला प्रश्न है, पाँच नवंबर को निम्न में से किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? विश्व सुनामी जागरूकता दिवस। अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य ट्रैक एशिया कप 2022 की मेजबानी करेगा? केरल। अगला प्रश्न, किस भारतीय क्रिकेट ने टी ट्वेंटी विश्व कप के इतिहास में तीन या अधिक अर्धशतक बनाने वाले पहले खिलाड़ी बन गए? विराट कोहली। टी ट्वेंटी में, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में तीन या तीन से अधिक अर्धशतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? विराट कोहली। स्वतंत्र भारत के किस पहले व्यक्ति ने हिमाचल प्रदेश के कल्प में अपने घर से पहली बार बैलेट पेपर से चौदहवीं विधानसभा के लिए मतदान किया? श्याम शरण नेगी। ये हिमाचल के हैं श्याम शरण नेगी। इन्होंने चौदहवीं विधानसभा में पहली बार बैलेट पेपर से जो मतदान है वो किया है। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ई उपहार पोर्टल और सीएम डैशबोर्ड लॉन्च किया? हरियाणा के मुख्यमंत्री ने ये लॉन्च किया है। ई उपहार पोर्टल कहाँ का है? हरियाणा का है। और किसने लॉन्च किया है? ये वहाँ के मुख्यमंत्री ने लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में मिस्र में सी ओ पी ट्वेंटी सेवन में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किसने किया? देखिए, पिछले हफ्ते जो भी जो हुआ था, ये कहाँ पे हुआ है? ये शर्म अल शेख में, मिस्र में हुआ है। सी ओ पी ट्वेंटी सेवन, इसकी परिभाषा क्या है? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, जो सी ओ पी का फुल फॉर्म है। ये सत्रहवां इसका है। तो भारत का प्रतिनिधित्व मंडल किसके नेतृत्व में गया है? भूपेंद्र यादव के अंडर में। कहाँ हुआ है? शर्म अल शेख मिस्र में हुआ है। अगर आपने पिछला वीडियो देखा होगा तो इससे संबंधित वहाँ पे और भी जानकारी दी। इसीलिए हफ्ते हफ्ते का आप वीडियो जरूर देख लिया करिए, क्योंकि जो हफ्ते इस डेवलपमेंट है, अगले हफ्ते कोई डेवलपमेंट होगी तो उससे रिलेटेड आपको वहाँ पे क्वेश्चंस और फैक्ट्स मिल जाएंगे। हाल ही में किस राज्य सरकार ने पाठ्य पुस्तकों में फातिमा शेख पर एक पाठ शामिल किया है? आंध्र प्रदेश। हाल ही में किस प्रसिद्ध फुटबॉलर ने खेल से संन्यास ले लिया है? जेरार्ड पिक ने। ये फुटबॉल वर्ल्ड कप हुआ है, इसलिए फुटबॉल से संबंधित जितने भी फैक्ट हैं इसको भी आप लोग ध्यान से ही पढ़िए। कई खिलाड़ियों ने इस समय संन्यास लिया हुआ है। कुछ अर्जेंटीना के हैं जो कल मतलब पिछले वीडियो में देखा है, कुछ दिसंबर में किसी ने घोषणा की है, तो देख लीजिए। हाल ही में किस भारतीय कंपनी ने चौबीसवें शिखर संचार पुरस्कार में क्लाउड नेटिव अवार्ड जीता है? जियो ने। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने पंचायती राज की ग्रामीण विकास एजेंडा पुस्तिका का विमोचन किया? गिरिराज सिंह ने। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लखपति दीदी मेला का शुभारंभ किया? उत्तराखंड। अब देखिए यहाँ पे और इम्पोर्टेंट, कभी-कभी ये भी सीधे सीधे पूछे लखपति दीदी मेला किस राज्य का आ, मेला है ये, तो आपको उत्तराखंड इसका पता होना चाहिए। अगर आप उत्तराखंड से हैं तो आपको पता होगा, और बाकी दूसरे राज्य वाले अगर हैं तो उनको भी पता होना चाहिए। हाल ही में भारतीय पुरुष स्क्वैश टीम ने कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक जीता है।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, हाल ही में विश्व की सबसे सस्ती विनिर्माण लागत वाले देश की सूची में कौन सा, कौन शीर्ष पर रहा? भारत। विनिर्माण, सबसे सस्ती विनिर्माण लागत वाली सूची में भारत शीर्ष स्थान पर है। लोगों को कैंसर के गंभीर खतरे के बारे में जागरूक करने के लिए हर वर्ष राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? सात नवंबर को। ईरान की किस आर्म्ड फोर्स ने ठोस ईंधन कैम हंड्रेड उपग्रह वाहक का परीक्षण किया? इस्लामिक रेवोल्यूशन गार्ड कॉर्प्स का। ये किसने परीक्षण किया है? ईरान ने। हाल ही में B W F para badminton विश्व चैंपियनशिप में किन दो खिलाड़ियों ने अपने अपने फाइनल में स्वर्ण पदक जीते? अब इसमें पैरा का मतलब हो गया जो लोग हैंडीकैप होते हैं उनका अलग से चैंपियनशिप होती है, चाहे वो ओलंपिक हो चाहे बैडमिंटन हो। तो जहाँ पैरा लग जाए तो आप समझ लीजिए कि जो हैंडीकैप होते हैं उनके लिए पैरा लगा दिया जाता है। तो पैरा बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप किसने किसने जीती है? प्रमोद भगत ने और मनीषा रामदास ने। अगला प्रश्न है, हाल ही में किन दो देशों के बीच विजिलेंट स्टॉर्म सैन्य अभ्यास की शुरुआत हुई? अमेरिका और दक्षिण कोरिया के बीच में। विजिलेंट स्टॉर्म क्या है? ये सैन्य अभ्यास है अमेरिका और दक्षिण कोरिया के बीच में। हाल ही में महिलाओं के लिए मुख्यमंत्री लखपति दीदी किस राज्य में की गई? उत्तराखंड में। Federation of Indian Chambers of Commerce and Industries FICCI F I double C I ने अपने ने अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किसको किया है? शुभाकांत पांडा को। ये फिक्की के नए चेयरमैन हैं। ये इंपॉर्टेंट है, अगर हाल फिलहाल आपका कोई एग्जाम है तो आपको पता होना चाहिए। तो यही है आज की सारी जो भी current affairs आपका एक हफ्ते का जितना भी रिलेटेड था, और इसको पढ़ लीजिए। अगर आ, और आप कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपके लिए कितना मतलब आपके लिए हेल्पफुल साबित हो रहा है, आप पढ़ रहे हैं, आपका current affairs थोड़ा ईजी हो पा रहा है कि नहीं, क्योंकि मैंने कोशिश की है कि current affairs आपके लिए थोड़ा आसान बनाया जाए। तो बस यही है, पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, और सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।